सब्जेक्ट है हमारा कॉम्णिकेशन एड़ एड़ुकेशन टेक्निलोजी सेम पैटर्न है थ्री आर्ट का हमारा कॉशन पेपर है एंड 75 मार्क हमें यहां से गीन करने है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पहला कॉशन नोट पढ़ लेते हैं अटेंप्स आल कॉशन हमें है फ्रेंट्स तो कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं अच्छे होंगे मैं पूझा आपके लिए लेकर आए हूं आज नया कॉशन पेपर जो की है बीए सी नर्सिंग सेकेंड एर से एंड तो वीडियो को सुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक शें सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि मैं आपके लिए लास्ट एन यहर्ज के सारे कॉशन पेपर लेकर आती रहूंगी सभी यहर्ज की तो फ्रिंस बीना देरी करें स्टाइट करते हैं अपना आज का वीडियो अगर अगर जो की है हमारा अगर्स टुथावजन टैन का सब्जेक्ट है हमारा कॉम्निकेशन एंड एड्यूकेशन टेक्नोलजी सेम पेटर्न है थ्री आर्ट का हमारा कॉश्चन पेपर है और 75 मार्क्स हमें यहां से गीन करने हैं चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पहला कॉश्चन नोट पढ़ लेते हैं अटेंप्स आल कॉश्चन बी एक्स्प्लें दी कॉम्निकेशन प्रॉसर्स कॉश्चन सी डिसकस दी बैरियर ओफ कॉम्निकेशन यह है हमारा पहला कॉश्चन जो की हमारा 15 मार्क्स में है 10 प्लस 2 प्लस 3 is equal to 15 मार्क्स में हमारा कॉश्चन पेपर हैं सौरी कॉश्चन है फेला नेक्स्ट है है हमारा second question, second question में भी two part दिए गए है, second question में two part दिए गए है, पहले में हमारे तीन थे, तो तेट के हमें question A, list the type of audio visual aids, question B, discuss about three dimensional aids, health in nursing educational system, ये हमारा 5 plus 10, ये भी हमारा 15 नमबर का question है, actually अगर 5 question दिए गए है तो सभी हमारे, तो 3 marks में मिलेंगे, क्योंकि 475 marks का हमारा question paper है, total, next है हमारा question number third, question number third में भी three part दिए गए है, three part में देखते है, question A, define term guidance and counselling, question B, list the purpose of guidance and counselling, question C, describe how will you organize counselling services, ये हमारा third question है, जिसमें three part दिए गए है, और ये भी हमारा 15 नमबर का question है, next है हमारा question number four, describe the principle and maximum, maxims of technique teaching, ये हमारा 15 नमबर का question है, ये हमारा 15 नमबर का question है, और इसमें एक ही पार्ट दिया गया, हमारा fourth question में, next है हमारा fifth question, जैसे हमारे question में देखते है, question paper में देखते है, last में हमें short note attempt करने होते है, यहां पे हमें short note attempt करने है, जिसमें हमें दीए हुए है, पांच में से हमें तीन attempt करने है, जो की एक एक 555 नमबर का होगा, और चलिए, पहला देखते हैं, सबसे पहला, A है हमारा group dining, group dynamics, question B है हमारा easy type of questions, question C है हमारा characteristic of learning, question D है हमारा blackboard, chalkboard, question E है हमारा health education, question F हमारा bedside cleaning, यह था हमारा fifth question, जिसमें से 5 नमबर का 1 question है, तीन question attempt करके हमें यहां से 15 नमबर का question attempt करना है, और हमें यहां पे अच्छे से त्यारी करनी है, questions की, and यह जो question papers होते हैं, आपके लिए बहुत helpful रहेंगे, क्योंकि यह हमारे पूरे इस लेबर की समरी होता है, अगर आप इने पढ़ लेते हैं, या अपने पूरे साल किसी रिजन से किसी प्रॉब्लम के वज़े से नहीं पढ़ा, तो अगर आप अन टाइम पे अगर इनको भी पढ़ लेते हैं, तो इसमें से पे आप बहुत अच्छे से नितियारी कर सकते ह हैं, तो फ्रेंट्स ऐसी और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चलू कर ले, नेक्स वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए, थैंक यू फ्रेंट्स